Hello guys! Namaste! Welcome back to my channel Stylus School आप सब का बहुत सारा स्वागत है सारा बहुत सादा स्वागत है कैसे आप सब अप सब आप सब ठीक होंगे मैं वे विल्कूल ठीक हूं ठीक ही हूं तमस्टो ठीक ही हूं So guys, आज का वीडियो एक रिव्यू है मैं एक प्रोड़क्ट का रिव्यू करने जा रही हूँ and guys मैंने इस प्रोड़क्ट को पहली बार खरीदा है और मैं पहली बार लगाने जा रही हूँ क्योंकि मुझे इस प्रोड़क्ट के बारे में अभी पता चला पता चला मतलब पता चला कि यह मेरे पगल के शॉप पे अवेलिबल है और कम दाब में भी मुझे मिल जाएगा जो कि मुझे पैसे मैं यह मम्मी ने दिये इसको खरीद लिया और मैं ले आई ओके तो जो प्रॉडक्त है जिसका मैं आज रिव्यू करने जा रही हूं मैं फुद इसको पहली बार यूज ने पता मेरे एक्सपीरिंस कैसे होने वाला है बस होने वाला है जैसा भी हो गां वैसा होने वाला है जो प्रॉडक्त मैं यूज करें जाड़े पहली बार वो है स्वाइड लेक्मे 925 CC कॉंप्लेक्शन केर क्रीम और जो मेरा शेड है हानी अपकॉस यह मेरा शेड नहीं है कैसे मेरी स्किन तोन दस्की है मेरा रंग सावला है और जो लाइक में यह ज्यक्के ज़ιάट तर प्रोडॉक्स होते है वह हम प्रावन गोल्स के लिए नहीं होते ह। सॉर्य मेकप उनके फाउंडेशन, सीसी क्रीम और मूस ब्राउन गल्स के लिए होते हैं सिर्फ फेर गल्स के लिए होते हैं I don't know why मैं कोई कंप्लेंट कर रही हूँ बट मैं कोई व्यंगे नहीं कर रही है लेकर में पे व्यंगे है पतानी क्यों नहीं होते हैं अब उनको पता होगा जाद आच्छे से कि क्यों नहीं होते हैं मैं भी आगे जाके वो शेट्स मतलब आई सिर्फ चार शेट्स थे और जब मैंने उनको अपने हाथों पे रखा कुछ भी मुझसे में failures नहीं हो रहा था क्योंकि मेरे स्किन टोन डस्की है इसलिए तो पट मुझे लेना था क्योंकि मैं टीवी में एड देखते कर मैं पागल हो रही थी कि मुझे को लेना है मुझे से यूस करना है तो करना है मैं देखना चाहती हूं मुझे भी करीन कपूर जैसे लगना है मुझे सो गाइस चलो आप देख सकते मैंने इसका चोटा पेक देया जो सिफ रुपीस 99 में है यह कहता है यह है अल इन वन इंस्टेंट स्किन स्टाइलिस्ट इसके इस पीफ 30 पी एक डबल प्लस है अब यह लैक में फैशन वी के यूज किया जाता है अब इसके क्लेम्स देखते है इंस्टेंटली प्रोटेक्ट्स मॉश्चुराइज ब्राइटेंस ब्राइट यहनी गो रहा हूं ना पता नहीं इजन स्किंटन चुन कुनिया थ। इण अ। इज स्किन जाता हूं लूज स्किंटमय ऐट यह है और शहर यह दिदूसें आप सी की धियुज के लिए ईटिय। इसको उसेज एकिय। for usage apply the creaming dots across the cleansed face and neck gently blend using fingertips okay our question we are saath me avoid contact with eyes wash your eyes thoroughly with clean water in case of eye contact okay okay so let's use it I will use it from my fingers because it is a creamy egg so I can use it from my fingers so let's go first sorry it's very quickly but let's talk about packaging so guys packaging is very good this is a pink color I like girls it has a candy pink color and it is also very shiny look at the eye, it is also very shiny okay packaging, I had another pinnye on it I have just fired it okay so let's remove it from inside so guys inside it is like this so let's see look at this it is quite small I don't know one million yeah I have to set a little bit so this is like this okay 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 guys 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 okay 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 so okay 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 तो मैंने इतना लिया है क्योंकि रात हो रही है मुझे दो के सोना भी है मुझे वेस्ट करना पसंद नहीं है तो इन्होंने खाए डॉट में तो डॉट डॉट I don't know dot में करने से कोई changes आगे या नी बट करते हैं I think इतना काफी है बहुत ही हो गया तो guys मैं सोचने कोई इच अलग करते हैं अलग मतलब यही लगाई है कुछ अलग नहीं है एक तरफ मैं अपने hands से करने की कोशिश कर दियू और एक तरफ मैं अपने sponge से करने की कोशिश कर दियू तो इधर भी लगा लेते हैं कैस आप देख सकते हैं यह मेरा कलर नहीं है यह guys I think जो फेर के बाद जो एक शेर आता है मतले की फेर इंग हिंदी में उसको क्या कहते हैं गे हुआ रंग I think यह उनके लिए है जो की dusky skin tone से एक दो शेर जादा लाइट होते हैं मुझे बस एक बात समझ में नहीं आते guys मुझे लाइख में बहुत पसंद है लाइख में की लिपस्टिक awesome लाइख में की काजोल awesome मस्कारा awesome आईशेड़ पैलेट्स भी awesome लिपस्टिक तो माशाला ही हैं बस मुझे यह समझ नहीं आते लाइख में के foundation CC cream और compact powder वो सबके ले क्योना है रहते हैं और रहते हैं कमेe Indian प्रोडडेक्ट यार इंडियन प्रॉड़क्ट और इंडियन शेट ही नहीं है हाथ जोरे के प्राउडना करते हैं प्लीज उर ब्राउन स्किन वाली लडिकों के लिए भी शेट निका लिए हमें आपके प्रोड़क्स बहुत पसंद है हम आपके हम आपके फांडेशन वगेरा को भी पसंद करना चाहते तो प्लीज हमाई लिवे शेट्स निखा लिए इस लिए बाते बहुत होगी मैं अपने इस वाले एरिया को सपंज से करूंगी नॉर्मल सपंज है और हाथ से तो चलो सपंज से बले करते हां काई सपंज को करने से पड़े आप इसको वेट कर लीजिए और इसका सारा पाने निचूर दीजिए इससे आपकी जो एप्लिकेशन है उस एजी और अच्छी होगी आपको मैट फिनिश लोक्त लिए कि मैं ओल्रेदी कर चुकिया है सब चलो सब करते हैं कि बले दीवार बनाते हैं कि अब चलू हो हो मैं अपने आइबरोस पी लगा लिया हुआ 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 है आप ब्रश भी यूज़ कर सकते हैं भाईया क्या चुक आपका यहां देख सकते हैं इन दोनों में डिफ्रेंस यह मेरा शेट नहीं है और मुझे गोरा होने का कोई शॉक नहीं है मैं पहली बता रहे हुँ यह मेरा शेट नहीं है पहले है मैंने कोई इसको गोरा होनी लिए नाइश खरीदा हमचे अपना किलर बहुत पसंद है इसकी कवरिच काफी नॉर्मल है मतला फुल कवरिच नहीं है मीडियम है मेडियम अभी कमी है इसका जो शेड है मतलाब मेरे से 1-2 shades lighter skin tone वाली लड़कियों के लिए ये बिलकुल perfect है क्योंकि ये blend अच्छ से हो जा रहा है, सही है उनके लिए जिनका ये शेड है और जिनके लिए ये शेड नहीं बदा हैständी, इनके चैरे पे ये ऐसा लगीगा बना पुटी तो मैं अब इदार अपने हाथ से करते हैं अपने फिंगर टिप्स का यूज करके जब भी आपने हाथों से फिंगर कुछ करने जारे हों अपने हाथों को साफ कर लीजे मैं कर चुकियो वाथ तेरी अपने फोरेट में जितना अंदर तक आपने फाउंडेशन अपने सीसी अपने बीवी क्रीम को पहुचा सकते हैं इससे आपका जो है नेश्रल लुक आता है ऐसा लगता नहीं कि आपने उपर से कुछ लगाया है अपने एर्स को भी मत छोड़िए एर्स मैंने नेक पर नहीं लगाया को ही नहीं इससे आपके डार्क सॉर्कल्स को हाइट नहीं करने वाला उसके लिए आपको कज़ी लगाना पोड़ेगा अगर आप इसके साथ एक मेकप करना चाहते हैं तो फुल फेस कर दो वान मेंच.. लगान में लाइट मुझे अपना अचा एंप लग रहा है क्योंकि मिरर में ये हॉरीबल लग रहा है आप अब लग रहा है अगर पॉसिबल हुआ वा तो मैं आपको इसकी प्लिक पिक लिख करके इसके साथ अटेच करूँगी पिर भी आपको देखने से पता चल रहा है कि मैंने अपने फेस पे चैसे की कुछ एक मास्क पहना हो इसमें डिफरेंस है अगर आपको दिख रहा हो तो मेरे नएक और इसमें यह काफी ज़्यादा हो गाइस मुझे लग रहा है कि मैंने थोड़ा स्टिक है जिनके लिए शेट बना अगर बोई से लगाए तो गाइस कल्स फिर आपके लिए बिल्कुल पाफेक्ट आप इसके साथ जा सकते है लेकिन जिनके लिए शेट नहीं है प्लीज दूरी रहिए कि कुछ देर बाद जभी ऑक्सिडाइस्ट हो जाएगा और जिनके पाफेक्ट आपको प्ताइस दिखने वाला है अधिक अधिक केमरा में इतना अच्छा क्यूं लग रहा है सही कहते हैं केमरा सब को अच्छा बना ही देता है और चीज को काई ज़िसकी में आपको बताएं फुल कवरेज नहीं दे रहा है मैं इधर अपने मिरर में देखकर आपको बताती हो लिकुछ कवरेज तो मेरी शकल से आपको मेरा रिव्यू मिल गया होगा उनके लिए बहुत अच्छा है जो जिनका शेड है ये आप बिलकुल जा सकती हैं बिलकुल हनी ओके पर दास नॉत माई हनी इससे थोड़ा और डार्क शेड रहक होगा थोड़ा क्या बह्त कुना चाहिए इंडिया में कम में 2000 शेड लiphय हो सरी छ चाहिए प्लीज हमारे लिए बदनाएए ये मैं आपसे request करती हूं सारी girls आपसे request करती है हम भी आपके products को use कर ना चाहते हैं overall अगर आप try करना चाहते हैं तो try कर सकते हैं क्योंकि 99 रुपीस का है ज्यादा amount नहीं है आप try कर सकते हैं अगर आपका यह शेड है तो आप बिल्कुल इसको परचेस कर लीजे 100% क्योंकि आपका शेड है आपके फेस पर अच्छा भी लगेगा अच्छे से ब्लेंड ब्लेंड तो मेरे भी फेस भी हो जा रहा है बट नाच्रल नहीं लग रहा है मुझे मेरा कलर नहीं लग रहा है ऐसे लगदा है मैंने कुछ पहल लिया है अपने कलर वाइट करने के लिए फेर करने के लिए तो ब्राउन कर्स तो नहीं कर सकती इसको यूज तो मुझे तो लगता है मुझे से अपनी सिस्टर को देना जो पड़ेगा हो फेर है वीडियो बहुत बड़ा हो रहा है तो मैं रखती हूँ मून पर बात थो भी कर रही हूँ जो रखती हूँ आपको यह वीडियो पसंद आई हो ना भी आई है तो प्लीज कोच मुझे मैं कुछ नहीं कर सकती है इस वीडियो को प्लीज लाइक ज़रूर कीज़ेगा कॉमेंट करके बताईएगा कि इसने आपके साथ कैसा वर किया अगर आपने इसको यूज किया है और वीडियो को शे ब्रादरी अगर आप धूरी हो तो आपके यूज